हिंदू जेठानी मुस्लिम देवरानी। सुधा देवी के दो बेटे थे, बड़ा बेटा विनोद और छोटा बेटा संस्कार। सुधा ने अपने बड़े बेटे की शादी कुछ साल पहले जूली से कर दी थी और अब बारी थी संस्कार की। भाभी, जल्दी से मेरा टिफिन तैयार कर दो।
अरे देवर जी, इतनी भी क्या जल्दी है। ये देखिए, माँ जी ने आपके लिए कितनी सुंदर लड़कियां देखी हैं। अब तो बस आप जल्दी से हाँ भर दीजिए ताकि मेरी देवरानी आ जाए।
संस्कार जूली के बातों का जवाब दिए बिना ही दफ्तर चला जाता है और उस शाम संस्कार नूर से शादी करके घर ले आता है। यह देखकर जूली घर के सभी लोगों को इकट्ठा कर लेती है।
माँ जी, बाबूजी, संस्कार के भैया आजी सुनते हैं, जल्दी आइए।
अरे क्या हो गया जूली, क्यों पूरे घर को सिर पर उठा रखा है?
हाँ, बड़ी बहू क्यों फटे ढोल की तरह बज रही है? माँ जी, जब आप देखेंगे कि देवर जी अपने साथ एक मुसलमानिनी को उठा लाए हैं तो आपका भी खून खौल उठेगा। जरा सोचिए माँ जी, जब ये बात जमाने में फैलेगी कि देवर जी एक मुसलमान लड़की को बीवी बनाकर घर ले आए तो बरसों की बनी बनाई इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी।
माँ, नूर बहुत अच्छी लड़की है, इसका इस दुनिया में मेरे सिवा कोई भी नहीं है। ये अनाथ है माँ, इसलिए मैंने इसका हाथ थामा है। यह सुनकर सुधा देवी का दिल भर आता है और वो नूर के सिर पर प्यार भरा हाथ रखकर कहती है,
आजा नूर बहू, इस नए घर में हम तेरा स्वागत करते हैं।
अपनी सास को अपनी मुस्लिम देवरानी का स्वागत करता देखकर जूली चिढ़कर अपने कमरे में चली आती है और गुस्से में बुदबुदाना शुरू कर देती है।
होश खो बैठे हैं सभी के सभी। अरे इस मरजानी मुसलमानिनी की ऐसे मेहमान नवाजी कर रहे हैं जैसे ये इनकी सगी लग रही हो। हाँ,
अगली सुबह हर रोज की तरह जब जूली रसोई में आती है तो देखती है कि नूर रसोई में खाना बना रही होती है, जिसे देखकर जूली गैस की नोब बंद करते हुए अपनी देवरानी को टशन भरी नजरों से देखती हुई कहती है,
किस हक से, हाँ किस हक से तुमने इस किचन में कदम रखा? हाथ छोड़िए, हम कहते हैं हाथ छोड़िए, वरना हम अम्मी जान को बुलाएंगे।
यह सुनकर जूली अपनी देवरानी को धमकाते हुए बोलती है,
दो कौड़ी की मुसलमानिनी एक मुंह उठाकर मेरे किचन में चली आई और ऊपर से अकड़ दिखा रही है। मैं चाहूं तो तेरी छुट्टी कर सकती हूँ।
इस तरह दोनों देवरानी जेठानी एक दूसरे से लड़ने झगड़ने लगती हैं। तभी आवाज सुनकर सभी घरवाले वहां आ जाते हैं और उनका झगड़ा छुड़वाते हैं।
हे भगवान, बड़ी बहू छोटी बहू, ये तुम दोनों ऐसे कुत्ते बिल्ली की तरह क्यों लड़ रही हो? अम्मी जान, बाजी ने ही बेअदबी शुरू की थी, हम तो खाना ही बना रहे थे। माँ जी, ये मेरे रसोई में क्या कर रही है?
अरे बड़ी बहू, ये रसोई तेरी अकेली की नहीं रह गई, तेरी देवरानी आ चुकी है, समझी? इस लड़ने झगड़ने से बढ़िया घुलने मिलने की कोशिश करो। अपने ससुर को अपनी देवरानी के पक्ष में बोलता देखकर जूली अपनी मुस्लिम देवरानी को गुस्से में घूरती है। ऐसे ही कई दिन बीत जाते हैं, मगर दोनों देवरानी जिठानी हर छोटी बड़ी बात पर एक दूसरे से लड़ बैठती, जिसे देखकर सुधा कहती है,
नूर बहू, जूली बहू, जरा यहाँ तो आना।
जी माँ जी, बुलाया? अम्मी जान, आपको कुछ चाहिए था क्या? हमें बताएं। हाँ, मैं तुम दोनों के रोज रोज के किलकिल और कलेश से थक गई हूँ। जब देखो अपने झगड़ों में अपने धर्म को घसीटते रहते हो। इसीलिए अब मैं तुम दोनों को काम बांट रही हूँ। बड़ी बहू सुबह का खाना तू बनाएगी और शाम का खाना छोटी बहू बनाएंगी, और हर दिन के कपड़े नूर बहू धोएगी और सफाई का जिम्मा तेरे सर रहेगा। बाकी बर्तन मांजने में तुम दोनों एक दूसरे का हाथ बटा देना।
काम बट जाने के बाद भी दोनों बहुओं में झगड़े घटने की बजाय बढ़ते चले जाते हैं। जूली सुबह की सफाई करके सभी के लिए नाश्ता बनाकर मेज पर लगा देती है और अपनी देवरानी को परेशान करने के लिए उसकी सब्जी की कटोरी में मिर्च भरकर उसे परोसती है।
ये लो मेरी प्यारी देवरानी, अपनी जेठानी के हाथों बनी दाल खाकर देखो। ये बाजी को हुआ क्या है? ये मुझसे इतनी मोहब्बत से कैसे बात कर रही हैं?
नूरी अपनी बात को नजरअंदाज करके जैसे ही सब्जी के साथ रोटी खाती है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वहीं पूरा परिवार जूली के हाथों बने खाना खाकर उसके खूब वाह वाही करता है। अरे क्या बात है जूली, क्या सब्जी बनाई है। हाँ बहू, बड़े ही स्वादिष्ट खाना बनाया है तूने।
क्या हुआ मेरी प्यारी देवरानी, तुम्हें खाना पसंद नहीं आया क्या?
अपनी जेठानी को मजे लेता देखकर नूर मन में कहती है,
या अल्लाह, कोई इतना कमजोर कैसे हो सकता है? पता नहीं ये जेठानी जी किस मिट्टी की बनी है।
ऐसे ही दिन ढल जाता है और शाम ढलता देखकर नूर नमाज अदा करने कमरे में आ जाती है। तभी जूली इस बात का फायदा उठाते हुए कहती है,
अच्छा, तो मेरी मुस्लिम देवरानी कमरे में बैठकर नमाज पढ़ रही हैं। चल जूली, आज कुछ तूफानी करते हैं।
जूली जग में पानी भरकर अपनी देवरानी के कमरे में आती है और नूर को नमाज अदा करने के बीच में ही उसके सिर पर पानी डाल देती है, जिसके बाद नूर की आंखें खुल जाती हैं और गुस्से से भरकर बोलती है,
ये क्या बेहूदगी थी जेठानी जी, क्या आप देख नहीं सकती थी कि हम नमाज अदा कर रहे थे? अरे तेल लेने गई तुम्हारी नमाज। माँ जी की बात याद है ना, शाम का खाना तुम्हें बनाना है। बिना देरी किए चुपचाप से जाकर खाना बनाओ। हाँ, मरजानी मुसलमानी। क्या कहा आपने? देखिए, अरे जब आपकी पूजा पाठ करने से हमें कोई ऐतराज नहीं तो फिर हमारा नमाज पढ़ना आपको नहीं खलना चाहिए।
ये कहकर नूर रसोई में जाकर खाना बनाकर सभी को खिलाती है। ऐसे ही दिन ढलते जाते हैं। तभी एक दिन पड़ोस में रहने वाली पद्मा सुधा के घर आती है।
क्या बात है सुधा बहन, बड़ी परेशान हो? पूछ मत पद्मा, मेरी दोनों बहुएं सुबह शाम बर्तन की तरह बजती रहती हैं, इनके बीच की खटपट खत्म ही नहीं होती। हर दांव पेच आजमा कर देख लिया। अरे सुधा बहन, वो कहावत नहीं सुनी क्या, लोहा ही लोहे को काटता है? मतलब मैं कुछ समझी नहीं।
इस पर पद्मा सुधा के कान में फुसफुसाकर चली जाती है। अगली सुबह सुधा अपनी दोनों बहू को अपने पास बुलाती है।
नूर बहू और जूली बहू, आज मैंने घर में दावत रखी है, इसलिए तुम दोनों को खाना बनाना है। नूर बहू, तुझे हिंदू हिसाब किताब से खाना बनाना है और जूली बहू, तुझे मुस्लिम के हिसाब से खाना बनाना है।
यह सुनकर दोनों देवरानी जेठानी किचन में आकर खाना बनाने की तैयारी में लग जाती हैं, मगर न तो नूर को हिंदू खाना बनाना आता है और ना ही जूली से बिरयानी बनती है, और घंटों मेहनत करके दोनों पसीने से तर हो जाती हैं। अपनी जेठानी को मजे लेता देखकर नूर मन में कहती है,
ये बिरयानी बनाना तो बीरबल की खिचड़ी बनाने जैसा है। कब से बना रही हूँ मगर बार बार बिगड़ जा रही है। कभी कुछ छूट जा रहा है तो कभी कुछ। माँ जी ने भी ना लंका लगा दी, बिना नूर की मदद लिए ये बिरयानी तो बनने से रही।
ऐसा सोचकर जूली अपनी मुस्लिम देवरानी से मुंह खोलकर मदद मांगती है।
नूर, प्लीज बिरयानी बनाने में मेरी मदद करो, मुझसे ये नहीं बन रही। जेठानी जी, हमारा भी हाल आपसा ही है। देखिए ना, कब से हलवा बना रहे हैं मगर हर बार पतला पानी बन जा रहा है। ठीक है, मैं तुम्हें हलवा बनाना सिखाती हूँ और तुम मुझे बिरयानी बनाना सिखाओ।
इसके बाद दोनों देवरानी जिठानी जात पात का भेदभाव भूलकर एक दूसरे की खाना बनाने में मदद करती हैं। वहीं रसोई के बाहर खिड़की पर खड़ी सुधा ये सब देख लेती है।
पद्मा का पैतरा काम कर गया।
इसके बाद दोनों हिंदू मुस्लिम बहुएं अपना अपना खाना अपनी सास को परोसती हैं, जिसे खाकर सुधा कहती है,
अरे वाह, क्या बात है, क्या बढ़िया बिरयानी बनाई है जूली बहू तूने और नूर बहू और तूने भी एकदम स्वादिष्ट हलवा बनाया है। अम्मी जान, ये हलवा हमने खुद से नहीं जेठानी जी की मदद से बनाया है, इसलिए तारीफ की हकदार ये है। यूं तो बिरयानी बनाने में हाथ तो तुम्हारा लगा था नूर, तुम्हारे मदद के बिना ये बन ना पाती। तो आखिर तुम दोनों बहू को एक दूसरे की मदद लेनी पड़ ही गई।
सुधा के इस कहे पर दोनों बहुएं अपनी गलतियों के लिए माफी मांगती हैं।
जेठानी जी, हमें माफ कर दें, आप रिश्ते से हमसे बड़ी हैं, फिर भी हमने आपके साथ बुरी तरह से बात किया। शुरू तो मैंने ही किया था ना नूर, हर पल तुम्हें मुस्लिम होने का ताना मारती रही, तुम्हें खरी खोटी सुनाते रहे, मगर फिर भी तुमने अपना ईमान नहीं खोया। अब से चाहे जो हो, हम दोनों एक दूसरे के साथ घुल मिल कर रहेंगी।
इसके बाद जूली अपनी मुस्लिम देवरानी को गले लगा लेती है और उस दिन के बाद से दोनों बहुएं खुशी से रहने लगती हैं। साथियों, कोई भी इंसान अपने धर्म से बड़ा नहीं होता, बल्कि सबसे बड़ा एक इंसान का ईमान है, जहां नफरत के लिए कोई जगह नहीं होती, फिर चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम।
फटे कपड़ों में एक बेहाल लड़की नताशा, जो कि तेज तेज सांसें लेती हुई भागकर कचरे के डिब्बे के पीछे छुप जाती है।
हे भगवान, मैं इस विदेश में किसी को नहीं जानती और मुझे ये भी नहीं पता कि मैं कहाँ हूँ। मुझे कोई उन राक्षसों से बचाओ। मुझे अपने इंडिया वापस जाना है, पर मैं जाऊंगी कहाँ? कोई मेरा है भी नहीं। आ गए, वो आ गए।
दो विदेशी लड़के मुंह पर कपड़ा बांधे, हाथ में बंदूक लिए एक दूसरे से कहते हैं, Where is that girl gone? We have to catch her.
वो इसी डायरेक्शन में गई होगी। Just move. How long that girl will hide?
वो विदेशी गुंडे उस लड़की को ढूंढने दूसरे डायरेक्शन में चले जाते हैं और लड़की वहां से भागकर आगे चली जाती है, जहां सामने से दो लड़की आती है, जॉर्जिया और एली। वो उसे टकरा जाती है और वो कहती है,
प्लीज प्लीज प्लीज, मुझे कुछ मत करना, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, मुझे अपने घर जाना है। 1 minute. This girl from India, I think she need a help. What do you think, Georgia? You're right. Listen, come with us. Come on. नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। कहाँ ले जा रहे हो? मैं बात करती हूँ। Listen, तुम हमारे साथ सेफ हो, कुछ नहीं होगा तुम्हें। Trust us, विश्वास करो। Come on. पक्का आप मुझे किसी को दे तो नहीं दोगे ना? No no, taxi, stop the car.
तभी एली जॉर्जिया नताशा को टैक्सी में बिठाकर अपने फ्लैट में ले जाते हैं, जहां वो डरी सहमी होती है।
Drink it. I mean P लो पानी।
डर डर कर नताशा पानी पीती है। वहीं एली और जॉर्जिया उसकी भाषा समझने के लिए थोड़ा बहुत नेट से हिंदी के वर्ड सीखते हैं, पढ़ते हैं और उसका हाथ पकड़कर प्यार से पूछते हैं,
सुनो, तुम्हारा नाम क्या है? तुम इतनी डरी क्यों रहती हो? कोई बात है तो हमें बताओ। हाँ हाँ, हमें बताओ, डरो मत हमसे। मेरा नाम नताशा है। वो कुछ दिन पहले की बात है, पर मुझे ठीक से पता नहीं कि कितने दिन हो गए, क्योंकि मेरी आंखों पर पट्टी बांधकर काफी टाइम रखा। मैं अपने सास ससुर और पति के साथ रहती थी अपने देश में। कार एक्सीडेंट में उनका देहांत हो गया, जिस वजह से मैं विधवा हो गई। फिर सासू माँ के बर्ताव खराब होने लग गए। मैं खाना बनाकर उनको देती हूँ और वो गुस्से से खाना फेंक कर कहती है, करम जली नास पिटी कुल्टा कहीं की, मेरे बेटे को खा गई, अब हमारे सर पर बोझ बन गई है, पर तुझे तो मैं अपने घर से निकाल दूंगी एक न एक दिन। नहीं नहीं माँ जी, मेरे साथ प्लीज ऐसा मत कीजिए। मैं ये घर छोड़कर कहाँ जाऊंगी? आपको तो पता है मैं अनाथ हो चुकी हूँ। मेरे मम्मी पापा कुछ समय पहले गुजर गए थे और अब वीरेंद्र मुझे छोड़कर चले गए। अब आप दोनों ही मेरा सहारा हो, ऐसा मत कीजिए माँ जी। अरे काहे का सहारा, तूने तो हमें भी लाचार बना दिया। अब हम कैसे जिएंगे अपने बेटे के बिना? और तुझे क्यों पाले, और तुझे क्यों पाले, आसपास लोगों से थूथू सुनने के लिए।
ऐसी लड़की को अब हमें घर में रखने की कोई जरूरत नहीं है। पता भी है, कल जब बाजार से आ रही थी तो चार लड़के उसके पीछे पीछे आ रहे थे। हमारी तो गर्दन ही शर्म से झुक गई जब हमने ये सब देखा।
जरूर ये कोई गंदी हरकत कर रही होगी, तभी तो वो लड़के पीछे पड़ रहे हैं।
ये सुनकर नताशा रोते हुए अपनी सास के पैर पकड़कर कहती है।
नहीं नहीं माँ जी, पापा जी, ऐसी कोई बात नहीं है। वही मुझे परेशान कर रहे थे। मैं मेरे इनके अलावा किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती। अपने झूठे आंसू मत दिखा। अब मनहूस हमारे सामने से जा और घर के काम कर।
ये सुनकर नताशा घर के काम करती है। सास ससुर दोनों उस पर अत्याचार करते हैं, उससे घर का काम करवाते हैं, बेइज्जती करते हैं, रास्ते से उसे हटाने के लिए किसी बाहर विदेश के आदमियों को उसे पैसों में बेच देते हैं। जहां भोली भाली गंवार विधवा नताशा सब्जी लेने बाहर जाती है और कुछ लोग उसे बेहोश करके उठा लेते हैं, जिसके बाद वो खुद को विदेश में पाती है और उन लोगों को चकमा देकर भाग जाती है।
वो लोग मुझे मारते हैं, पीटते हैं, और जब मैंने अंग्रेज लोगों की शक्ल देखी तो मुझे एहसास हुआ कि मैं विदेश में हूँ। फिर मैं आप लोगों से टकरा गई। कांट बिलीव यार, your mother in law such bitch. मतलब मैं समझी नहीं। मतलब ये कि तुम्हारी सास एक चुड़ैल है जिसने तुम्हारे साथ ऐसा किया, तुम्हें बेच दिया और तुम यहाँ आ गई। पर फिक्र मत करो, हम तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हें अपना देश पेरिस घुमाएंगे। सच में वो गुंडे लोग मुझे पकड़ तो नहीं लेंगे ना वापस? Don't worry, कोई तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। अब तुम कुछ खा लो, बहुत भूख लगी होगी ना? I am also hungry. कुछ टेस्टी सा सैंडविच वगैरह बनाते हैं।
तभी एली और जॉर्जिया किचन में जाकर कुछ टेस्टी सा खाना बनाती है और नताशा को भी अपने साथ खिलाती है, जिसे खाकर नताशा कहती है,
वाह, खाना तो बहुत अच्छा बनाया है आपने। इसको क्या बोलते हैं? मैं अपने देश जाकर भी बनाऊंगी। बढ़िया, बहुत हल्का था। भूख तो और भी लग रही है। क्या मैं कुछ बनाऊं? तुम्हें कुछ बनाना है तो बनाना, पर अभी कपड़े चेंज कर लो। ये क्या अजीब से पहने हैं। ऐसा करो, वहां जाकर नहा लो। मैं तुम्हें अपने कपड़े दे देती हूँ। मुझे इन कपड़ों में बहुत शर्म आ रही है, ये बहुत छोटे हैं। क्या आपके पास कोई और कपड़े नहीं है जो घुटनों तक आते हो? अच्छा, ऐसा करो, ये पहन लो। ये बॉडी कॉन है, तुम्हें अनकंफर्टेबल नहीं लगेगा।
एली के कहने पर नताशा चेंज करके आती है और उसे वो ड्रेस बहुत पसंद आती है। फिर एली और जॉर्जिया मिलकर उसका मेकअप कर देते हैं और खुद को शीशे में देखकर वो कहती है।
वाह, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा कि ये मैं हूँ। इतनी सुंदर कैसे लग सकती हूँ? तुम दोनों ने तो मेरा रूप ही बदल दिया। मैं तुम्हारा नाम भूल जाती हूँ, दोबारा बताना। हमारे साथ रहोगी तो सब कुछ सिखा देंगे। बाय the way, मेरा नाम जॉर्जिया और इसका नाम एली है।
अच्छा जॉर्जिया या एली, शुक्रिया मुझे बहुत अच्छा बनाने के लिए। हमने तो तुमसे बातचीत करने के लिए थोड़ी बहुत हिंदी सीख ली, अब बाकी की तुम हमें सिखाना और हम तुम्हें इंग्लिश सिखाएंगे। तो शुक्रिया and thank you so much बोलो। Thank you so much Georgia Holi. <laughs> Holi नहीं, एली। चलो हम तुम्हें पेरिस दिखाते हैं। कोई भी चीज की जरूरत हो तो हमें बताना, हम तुम्हारे दोस्त हैं। ठीक है।
तभी दोनों नताशा को अपने साथ अपने घर पेरिस का टूर करवाते हैं, जहां वो साथ में आइसक्रीम खाते हैं, फिर झूला झूलते हैं, कसीनो में जाकर एंजॉय करते हैं। 2 हफ्ते बीत जाते हैं, नताशा उनके रंग में रंग जाती है और एक दिन हंसते हंसते वो अचानक से रोने लगती है और कहती है,
मुझे तुम्हारे साथ बहुत मजा आया जॉर्जिया एली, पर एक दिन तो मुझे तुम्हें छोड़कर अपने देश जाना होगा। अरे तुम एकदम से ये बात सोचकर रोने क्यों लग गई? नताशा, जरूरत क्या है जाने की, वैसे भी तुम्हारा इंडिया में कोई नहीं है, हमारे साथ रहो। बल्कि मैं तो कहती हूँ शादी कर लो, क्योंकि तुम्हारा कोई भी नहीं है। ऐसे कैसे कर लूं? तुम दोनों ने मुझे बहुत सहारा दिया है। Thank you so much, thank you so much both of you. चल परेशान मत हो, हमारा एक दोस्त है पीटर, उससे मिलो, वो बहुत अच्छा है।
Hi Georgia, Ellie and this gorgeous girl. सीधा अपने दोनों फ्रेंड को गले लगाकर नताशा से फ्रेंडशिप करता है और कहता है, Who is she?
She is Natasha and she is my Indian friend. Hi Peter, हम दोनों कुछ ऑर्डर करते हैं, तुम दोनों जब तक बातें करो।
Yeah, sure. दोनों अंग्रेजन उसे अकेला छोड़कर किचन में चली जाती है। वहीं नताशा उससे कुछ कहती है। इतने में नताशा उसकी बाहों में आ जाती है, जहां दोनों की आंखें चार हो जाती है। Are you fine?
I'm okay.
Are you married?
No, I'm widow.
दोनों एक दूसरे से काफी सारी बातें करते हैं और अच्छे दोस्त बन जाते हैं। फिर चारों एक पिकनिक पर जाते हैं, जहां वो लोग बहुत मजे करते हैं। दोनों को एक दूसरे से प्यार भी हो जाता है। नताशा को पीटर के साथ खुश देखकर जॉर्जिया एली कहते हैं,
लगता है दोनों एक दूसरे को पसंद करने लग गए हैं। अगर ये कपल बन जाए, शादी कर ले तो बहुत अच्छा होगा। यस, मैं भी यही सोचती हूँ।
पीटर और नताशा एक साथ सनसेट देख रहे थे तो दोनों उनके पास जाकर कहती है,
अब तुम दोनों कब तक अपने प्यार को छुपाओगे? ये तो क्या कह रही है एली, what happened? यही कि तुम दोनों की प्यार की बात एक दूसरे की जुबान पर नहीं आ रही है। अभी समय हो चुका है कि तुम दोनों शादी करो। Peter, at least you tell her.
You right Georgia, Natasha,
Will you marry me? I really love you very much. I love you. You're just so good. I love you from the bottom of my heart. Will you marry me?
ये सुनकर नताशा की आंखों से आंसू आ जाते हैं और वो कहती है,
Yes Peter, I will marry you. I love you a lot.
ये सुनकर दोनों विदेशी सहेलियां एक दूसरे के गले लगती है। फिर नताशा की शादी अपने दोस्त पीटर से करा देते हैं, जिसके बाद वो दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं।